वीडियो का टाइटल देखकर तो आप समझ ही चुके होंगे कि आज हम बना रहे एक मिठाई जो कि हम बनाएंगे घी की बची हुई khurchan से। जी हाँ, घी की जो बची हुई khurchan होती है उसे हम डिस्कार्ड कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि कितनी tasty mithai आप इससे बना सकते हैं, वो भी बहुत ही कम मेहनत के साथ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। मलाई से मक्खन और मक्खन से घी, ये तो हम सब बनाते हैं। और जब भी हम घी बनाते हैं तो आपने नोटिस किया होगा नीचे कुछ इस तरह से khurchan बच जाती है। इसी से आज हम एक मिठाई बनाएंगे। बस आपको एक ख्याल रखना है कि ये khurchan बहुत ज़्यादा जली ना हो, वरना आपकी मिठाई में एक कड़वाहट आ जाएगी। बस कुछ इस तरह से इसका रंग होना चाहिए। और इसी के साथ साथ हमें चाहिए होंगे कुछ बेसिक से इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि एक कप यहाँ मैंने बेसन का आटा लिया है, एक कप दूध लिया है, एक कटोरी चीनी ली है, उसी के साथ लिया है आधा चम्मच इलायची का पाउडर, एक चम्मच घी लिया है बेसन को भूनने के लिए, और ऊपर से गार्निश करने के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स कट कर लिए हैं। यहाँ पर अगर आप बेसन का आटा यूज़ नहीं करना चाहते तो आप गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, इससे भी बहुत tasty mithai बन जाती है। और ड्राई फ्रूट्स तो ऑप्शनल है ही, अगर आप गार्निश नहीं भी करोगे तो भी कोई बात नहीं। चलिए तो फिर कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच घी और इसमें हम डालेंगे एक कप बेसन का आटा जो हमने लिया था, और इसको अच्छे से भून लेंगे। बेसन को हमें करीब सात से आठ मिनट तक भून लेना है, जब तक इसमें से बिल्कुल भी कच्चापन निकल ना जाए। अगर इसमें कच्चापन रहेगा तो आपकी मिठाई में बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा, आपको वो बहुत ही रॉ लगेगी। तो इसको अच्छे से भून लेंगे और लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। अब हम मैंने वो बेसन को साइड कर लिया है। सेम कढ़ाई में मैं ले रही हूँ एक कप दूध और इसमें हम डालेंगे जो हमारी ghee ki khurchan है वो। अब ये जो khurchan है ना, इसमें काफ़ी सारा घी अंदर रहता है, तो हमें अलग से घी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। यही khurchan हमारी, अ, मिठाई के लिए काफ़ी है। अब इसको हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। करीब दो से तीन मिनट तक हम इसे मिला लेंगे और फिर इसमें हम ऐड करेंगे एक कप चीनी। चीनी डालने के बाद ये जो मिश्रण है ये थोड़ा सा पतला हो जाएगा क्योंकि चीनी से थोड़ा पानी निकल जाता है। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और करीब चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। ये जो khurchan है ये धीरे-धीरे सॉफ्ट हो जाएगी। अभी आपको ऐसे लग रहा होगा कि ये मिक्स नहीं हो पा रही है, लेकिन जब तक हमारी मिठाई बनेगी ना, ये सब कुछ बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया मिठाई बनके तैयार हो जाएगी।
यहाँ पर आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से पिघल चुकी है, तो जो हमने बेसन का आटा भून के रखा था उसे भी हम इसमें मिला लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर बेसन की गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, तो इसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी है और गैस की फ्लेम को यहाँ पर हमें लो रखना है, वरना ये मिश्रण जल जाएगा। लास्ट में हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस हमें इसे एक से दो मिनट के लिए और पकाना है। ये जो मिश्रण है ये एक साथ इकट्ठा हो जाएगा, इसका मतलब हमारी बर्फी सेट करने के लिए ये बिल्कुल रेडी है। तो बस अब गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और यहाँ पर हम इसे सेट कर देंगे। यहाँ मैंने ये कांच का बर्तन लिया है, आप चाहे तो स्टील की प्लेट भी ले सकते हैं, कोई बात नहीं। आपको यहाँ पर घी वगैरह कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप ये मिश्रण इसमें डाल दीजिए और इसको अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। आपकी बर्फी बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। ध्यान बस एक ही चीज़ का रखना है कि ये मिश्रण जब तक पूरा इकट्ठा ना हो इसको पका लेना है। ये कंसिस्टेंसी अगर रहेगी तो आपकी बर्फी बहुत अच्छी सेट हो जाएगी, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसको हल्का सा टैप करते हुए हम सेट कर लेंगे। ऊपर से थोड़े से गार्निश करने के लिए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे और अब ढककर हमें इसे तीन घंटे के लिए बाहर ही सेट करने के लिए रखना है। आप इसे फ्रिज में बिल्कुल ना रखें, फ्रिज में रखने से मिठाई ना चिपचिपी सी हो जाती है, तो इसको बाहर सेट कर दीजिए, बहुत ही अच्छी सेट हो जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब देख सकते हैं आप यहाँ पर तीन घंटे हो चुके हैं। मैं इसमें लगा रही हूँ कट और आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी अच्छी बर्फी बनके तैयार हो चुकी है। बिल्कुल मार्केट जैसी मिठाई बनकर यहाँ तैयार हो चुकी है। ये बर्फी आप बच्चों के टिफिन में रख सकते हैं या फिर घर पे गेस्ट आ जाए तो उन्हें सर्व कर सकते हैं। इसके बाद khurchan बिल्कुल भी वेस्ट ना कीजिए और इस तरह से इसकी बर्फी बनाइए और अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एंजॉय करिए। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.